तो चलिए दोस्तों जानते हैं दुनिया की 10 सबसे बड़ी हफवाओं के बारे में लेट्स विगिन नमबर 10 दिवाली की फोटो की अफवा आपने इंटरनेट पे कभी न कभी ये फोटो जरूर देखी होगी और बढ़ा भी होगा कि भारत की ये फोटो नासा दोरा दिवाली की रोशनी के दोरान खीची गई है जिसमें सारा भारत उजाले से भर गया है इस फोटे से ये दिखाने की कोशिश की गई है कि दिवाली इस तियोहार के दोरान किस तरह से भारत का सारा आश्मान रोसनी से जलूटता है पर असल में ये फोटो भी एक अफवा है जिसे नासा दोरा अधिकारिक तोर पर निस्चित किया गया है कुछ दिनों पहले लोगों को अगा करने वाला एक मैसेस इंटरनेट पे घूम रहा था और लोग भी इसे दबा के शेयर कर रहे थे कि अगर आपको 09141 इस नमबर से कॉल आ रही हो तो ये कॉल बिल्कुल भी रिशीव न करें ये कॉल रिशीव करते ही हाई फ्रेक्वेंसी तरंगों की वज़े से सीधे दिमाग पे आघात हो जाएगा और आपकी मौके पर ही मौत हो जाएगी बाद में निश्चित किया गया कि ये बस एक चालाकी थी और कुछ भी नहीं अगर आपने भी इंटरनेट पे इस फोटो को परी का मृत शरीर मानकर शेयर किया है तो आप भी सबसे बड़े हफवा का शिकार बन गये हो ये फोटो किसी परी का फोटो न होकर प्रापर्टी मेकर डेन बेन इस व्यक्ति के द्वारा तयार किया हुआ एक मौडल है लोगों को अप्रेल फूल बनाने के लिए डेन ने इसे परी का मृत शरीर इस टेक के साँ शेयर किया था जो इंटरनेट पे वाइरल हो गया इस फोटो पे जरा गौर कीजिये ये फोटो सोशल मीडिया पर यह करकर शेयर की जा रही थी कि एक भारती माता ने एक साथी ग्यारा बच्चों को जर्म दिया पर इस कहानी में कुछ भी दम नहीं असल में ये 11 बच्चिये 11-11-11 इस खास तारिक पे सूरत में जनमे थे इसलिए अस्पताल स्टाफ ने इसकी एहमियत को समझते हुए ये फोटो निकाली थी करीब 5 साल पहले लोगों में ये चर्चा का विशे बना रहा कि दिसंबर 2014 में लगातार 6 दिन के लिए प्रित्वी पर अंधेरा हो जाएगा और लोग इस बात पर विश्वास करें इसलिए इस अफवा के निर्माताओं ने ये भी कहा कि ये बात नाशा याने की अमेरिकन स्पेस एजन्सी द्वारा निश्चित की गई है पर असल में ये पूरी बात बकवास निकली और ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मार्च 2014 में मलेशियन हवाई जाहाज MS-370 ये उडान भरने के कुछ समय बाद गायब हो गया हवाई जाहाज में 249 लोगों का कुछ भी पता नहीं चला इसे ढूंडे जाने के सारे प्रयास असफ़ल रहे यहीं से हफवाओं के शुरुआत हो गई कहा जाने लगा कि मलेशियन एर फोर्स द्वारा रडार पर कुछ UFO को देखा गया था शायद ये काम उन एलियंस का भी हो सकता है अंततहे बाद पूरी तरह से बकवास निकली और कहा गया कि ये बस एक हफवा है नमर फोर यती का मृत्ष शरीर 2078 में दो लोगों द्वारा ये दावा किया गया कि उन्हें बिगफूट याने की यती इस महादानों का प्रेत मिला है उस वक्त इस मामले को बड़े-बड़े निउस चैनल्स ने कवर किया था इसलिए मामला इंटरनेट पे जोर पकड़ रहा था पर असल में इन दो नौजवानों ने करीब 50,000 डॉलर खर्च करके पुतला बनाया था जो बिल्कुल यती की तरह नजर आ रहा था इसके बाद गलत अफवा फैलाने की मामले में इन्हें सरकारी कारवाई का सामना करना पड़ा इक लएंट के विल्षीर प्रांत के गेहूं के खेतों में बड़े-बढ़े सरकल्स दिखाई देने लगे थे ये सरकल्स आसमान से देखे जा सकते थे इन सरकल्स ने हजारों अफवाँओं को जन्म दिया इसके अभ्यास की बाद माना जाने लगा कि ये सर्कल्स एलियन्स द्वारा बनाए गए और करीब 20 साल तक लोग इसके पीछी एलियन हाथ होने की संकलपना को सही मानते चले गए पर एक दिन दो लोगों ने सब के सामने आते हुए कहा कि ये सर्कल्स हमने रसियों का सहारा लेकर बनाए है हम बस थोड़ा सा मजा करना चाते थे इस घट्टा के बाद इसके पीछी एलियन होने की बात को पूर्ण विनाम लग गया आपने इंटरनेट पे कई विडियोस में या सोशल मीडिया साइट पर ये फोटो जरूर देखी होगी कहा जाता था कि ये हर्कुलस नामक इस दुनिया के सबसे बड़े कुत्ते की तस्वीर है ये बात पूरी तरह से सच है कि हर्कुलस ये कुत्ता कभी इस दुनिया का सबसे बड़ा कुत्ता हुआ करता था पर हर्कुलस वो नहीं जो इस तस्वीर में दिखाए गया है इस तस्वीर को फोटोशॉप कर इस कुत्ते को हेरकुलस बताकर लोगों के सामने प्रस्तुत किया गया है पर असल में ये पूरी फोटो ही नकली है हाली में जोदपूर भारत में मिले एक एलियन की तस्वीर ने इंटरनेट में धूब मचाई थी कहा जा रहा था कि जोदपूर जीले की बावडी गाउं में पानी के लिए टूवियल खोदते समय ये जीव जमीन से बाहर निकल गया इंसान की जैसा चेहरा और मेड़ज जैसे हाथ पैर वाले इस जीव के तस्वीरे जब लोगों ने इंटरनेट पे देखी तो लोगों ने इसे एलियन कहना शुरू कर दिया अगर आप गहराई तक सोच कर देखोगे तो पता चलता है कि जीव की ये तस्वीर छोड़ कर कोई दूसरी भी तस्वीर या वीडियो मौजूद नहीं है इससे यही अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये तस्वीर फोटोशाप कर फैलाई गई हो सकती है आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करना न भूले और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंड में जरूर बताएं फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार